हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। मैं एल आर चौधरी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Kheti Discovery। तो किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं बाजरी की खेती के ऊपर। बाजरी की खेती खास करके ये पंजाब के अंदर जो तस्वीर अभी आप देख पा रहे हैं, ये पंजाब की तस्वीर है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि शायद पंजाब में बाजरी नहीं होती होगी। हाँ, ये ठीक भी है, काफ़ी हद तक ज़्यादा बाजरी नहीं होती है, लेकिन फिर भी कहीं कहीं किसान इसे लगाते हैं और बहुत अच्छी होती है। शायद ऐसी कहीं पूरे राजस्थान में आपको बाजरी नहीं मिलेगी, क्योंकि ये ज़मीनें अनुकूल हैं हर फसल के लिए पंजाब की ज़मीनें। दूसरा, यहाँ पानी की जो है आवश्यकता अनुसार पानी अच्छी मात्रा में मिल जाता है। तो मैं सभी किसान भाइयों को कहना चाहूँगा कि बाजरी की खेती थोड़ी थोड़ी ज़रूर करें, खास करके खाने के लिए, क्योंकि सेहत के लिए काफ़ी गुणकारी होती है, काफ़ी अच्छी होती है, पौष्टिक होती है। तो इसकी खेती थोड़ी थोड़ी ज़रूर करें। और दूसरी बड़ी बात है कि इसके अंदर ज़्यादा कुछ जो है नदीन नहीं होते हैं, क्योंकि इसकी ज़्यादा हाइट होने की वजह से ये नदीनों को कवर कर लेती है, जिसकी वजह से नदीन विकसित नहीं हो पाते। और खाद भी इसमें जो उर्वरक है वो भी नामात्र रासायनिक खादों की जो है इसमें उपयोग होती है, नामात्र बिल्कुल 20-25 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप एक यूरिया की खाद नाइट्रोजन दे के इसे आसानी से इसका अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। दो किलो प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी जो बीज की मात्रा है, मात्र सिर्फ दो किलो प्रति एकड़ के हिसाब से इसका सीड पड़ता है, जो कि काफ़ी सस्ता होता है। तो इस वजह से इसके जो खर्चे हैं वो नामात्र होते हैं। ज़्यादा गहरी जुताई की भी इसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। बस सिर्फ आपको जो पशु पक्षी पक्षी हैं उनकी रखवाली ज़्यादा करनी पड़ती है, क्योंकि पक्षी जो है इसके जो बूर पड़ता है बलियों के अंदर जो दाना पड़ता है उसे जो है ऊपर का ऊपर खा जाते हैं, तो उसकी निगरानी थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ती है। तो मैं किसान भाइयों को कहना चाहूँगा कि एक तरह से ये ऑर्गेनिक ही मानिए, क्योंकि इसमें फर्टिलाइज़र ना मात्र ही डालना पड़ता है। और कम से कम घर के खाने के लिए सभी जो पंजाब के किसान हैं, मैं उनको कहना चाहूँगा और स्टेटों में भी कि एक एक दो दो एकड़ के अंदर इसकी खेती ज़रूर करें, क्योंकि सेहत के लिए काफ़ी अच्छी होती है। ना मात्र नदीन नाशक होते हैं इसके, नदीन होते हैं इसके अंदर, और अच्छी उपज दे जाती है। कम फर्टिलाइज़र में, कम खर्च में जो है ज़्यादा इसकी मेहनत जो है बिल्कुल नामात्र होती है। तो सभी किसान भाइयों को कहना चाहूँगा कि इसकी खेती करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी जानकारी के साथ। तब तक दीजिए मुझे इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।